What a wonderful volley. It's wonderful ability. Shot that is. No, it is not. Just
अस्सलाम वालेकुम and welcome to Game Set Match. 20 matches down of HBL PSL 7 और अभी भी जो है वो लड़ाई इधर उधर चल रही है, टेबल पे ऊपर नीचे टीम्स हो रही हैं। एक टीम आप एक्सपेक्ट करते हैं क्या कमबैक करने वाली है ये टीम, क्या कमबैक करे, और अचानक से फिर वो ठुस हो जाती है टीम। कल के मैच के हवाले से अगर हम बात करें क्वेटा ग्लैडिएटर्स लाहौर कलंदर, मगर आज फिर एक मुकाबला होगा, इस्लामाबाद यूनाइटेड आमने सामने होगी कराची किंग्स के। कराची किंग्स वो टीम जो कि मुझे लगता है कि शायद पार्टी स्पॉइलर भी नहीं बन पाएगी और सिर्फ अपनी पार्टी स्पॉइल करती रहेगी। सो बात करेंगे इन सारी चीज़ों के हवाले से, साथ ही साथ एक मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे, पेशावर ज़ल्मी को रिप्रेजेंट करते हैं। वो कौन होंगे, जैसे ही वो ज्वाइन इन करेंगे उनसे भी डिस्कशन करेंगे, उनसे भी सवालात करेंगे, बहुत सारे सवालात हैं उनसे। सो मैं हूँ सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं,
अदील अजहर, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग आप सबको। और yes, Savera talked about Karachi Kings. अब Karachi Kings now they are about to approach the record territory. आपको पता ना, मुसलसल शिकस्तों की जहाँ बात की जाती है पाकिस्तान सुपर लीग में, तो अब बस अगर वो आज का मैच हार जब जाएंगे तो अब यानी पता नहीं हाल सिचुएशन ऐसी हो गई कि अब तो आप उसमें प्रोबेबिलिटी वाला एलिमेंट्स भी नहीं लगा सकते।
जाएंगे नहीं, हार जाएंगे वैसे, हाँ <laughs>
अनफॉर्चुनेटली एक सर्टेनिटी वाला एलिमेंट आ गया फ्रॉम the probability. सो अगर ये हो जाएंगे तो फिर आप ये रिकॉर्ड सुनना शुरू होंगे, स्टैट्स देखना शुरू कर देंगे टीवी पे, most number of consecutive defeats in Pakistan Super League. और ऑफ कोर्स जिस टीम को ये चेस कर रहे हैं that is Lahore Qalandars. एक ज़माना था कि जब कराची के फैंस और बाकी फ्रेंचाइज के फैंस का जो फेवरेट बैंटर हुआ करता था स्पोर्ट्स का, क्रिकेट का, वो लाहौर कलंदर्स हुआ करता था।
यस,
और अब जो है वो एक डायलॉग याद आ गया मुझे, क्या कल तक तुम बोलते थे और हम सुनते थे, आज हम बोलेंगे और तुम सुनोगे।
<laughs> और तुमसे <laughs>
कुछ वही वाली कहानी जो है ना इस वक्त कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स के फैंस के दरमियान आपस में चल रही है। लेकिन cricket by chance as they say, because Karachi Kings will be against a very very aggressive Islamabad United. उस मैच के हवाले से भी हम बात करेंगे and we have got a very promising and young guest today.
यस, बिल्कुल
I am very excited and we are very excited to have a chat with him today as well. और भी प्रोग्राम में बहुत सारी बातें होंगी।
बिल्कुल जी, और बहुत सारी डिस्कशन होगी, बट अपने गेस्ट को इंट्रोड्यूस करवाते चलते हैं। पेशावर ज़ल्मी को इस वक्त रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बट पाकिस्तान टीम में बड़ा पोटेंशियल दिखता है, बड़ी प्रॉमिसिंग, जिस तरह कहा अदील ने कि प्रॉमिसिंग प्रॉस्पेक्ट दिखते हैं कि आगे जाके काफ़ी जो है वो हमारा जो है आगे पाकिस्तान का जो है वो नाम <laughs> रोशन करेंगे। और शुरुआत कर दी है, बट अभी थोड़े से ज़रा क्या हुआ है पेशावर ज़ल्मी में, क्यों थोड़े से ऑफ कलर है, सब उनसे जानते हैं। हैदर हमारे साथ मौजूद हैं, हैदर अली हमारे साथ मौजूद हैं। Welcome to Game Set Match Haider.
जी हैदर, आपको आवाज आ रही है?
हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम and welcome to the show Haider.
Haider can hear us.
Thank you, thank you so much, बहुत शुक्रिया।
So Haider, talking about PSL 7, क्यों इस वक्त हैदर जो है वो ऑफ कलर नजर आ रहा है? बहुत उम्मीदें हैं पाकिस्तान के यंग स्टार्स की तरफ जब देखा जाता है तो सबसे पहले आपका नाम सामने आता है, Hashim Amla batting coach, but Haider इस वक्त रन्स क्यों नहीं दिख रहे? अगर मैं बात करूं PSL 7 की, 7 मैचेस अब तक खेल चुके हैं आप, 126 रन्स बना पाए हैं। क्या मसला है, क्या इश्यूज हैं? Because अगर मैं डोमेस्टिक की बात करूं तो अच्छा खासा सीजन जा रहा था आपका।
जी, बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन देखें एक प्लेयर होता है उसके साथ अप एंड डाउन उसके साथ लगा रहता है और क्रिकेट ऐसी ही है।
बिल्कुल होता है।
और बस मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ कि बस यही कोशिश है कि जो टीम को बेस्ट देने की कोशिश करूँ, जो मेरे अंदर एबिलिटी है वो मैं वैसा मैं नहीं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, लेकिन मुझे पीछे से काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं, मैनेजमेंट काफ़ी सपोर्ट कर रही है, कोचेस कर रहे हैं और यही मेरी कोशिश है कि इंशाल्लाह आने वाले नेक्स्ट जो मैचेस हैं उसमें अपनी परफॉर्मेंस अच्छी करूं और टीम को ज़रा फ़ायदा और फ़ायदा दूं।
Haider, आपको पता है आप उन पाकिस्तान के नौजवान खिलाड़ियों में से हैं कि को आप किसी भी, मैं स्पेक्टेटर्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, आप किसी भी टीम को सपोर्ट करते हो, हैदर रन स्कोर नहीं करता ना तो सबको बड़ा अफसोस होता है, because जैसे कि सवेरा कह रही थी कि बड़ा प्रॉमिसिंग, माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको बड़ा टैलेंट से नवाजा है। सो क्या आप इतना ज़बरदस्त कोचिंग पैनल के साथ आप काम कर रहे हैं, PCB में भी आपको बड़े ज़बरदस्त कोचेज़ मिले हुए हैं, बैटिंग कंसल्टेंट अभी आप मोहम्मद यूसुफ के साथ भी काम कर रहे होंगे, वो क्या बताते हैं, क्या गलती हो जाती है हैदर से? कुछ कहते हैं जी हैदर को पुल करने का बहुत शौक है और क्रॉस the line खेलता है और उसमें मिस कर जाता है। आपकी ये प्रॉब्लम डायग्नोस की है उन लोगों ने क्या?
देखिए इस तरह होता है, ये जो सारे वर्किंग जो होती है ये सारी होती है ऑफ सीजन में, क्योंकि इन सीजन में बिल्कुल आप माइनर सी जो मिस्टेक होती है आप वो कर सकते हैं, आप पूरा नहीं चेंज कर सकते हैं, आपकी टेक्निक या आप उसको नहीं चेंज कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें ऑफ सीजन की हैं, अभी सीजन स्टार्ट है, आगे सारे मैचेस हैं और क्योंकि वो एक छोटा सा आप में थोड़ा सा फ़र्क आ जाए तो आपकी टेक्निक में, तो वो फिर आगे जितनी सीरीज है आप उसके अंदर ही रहते हैं, तो आपसे वो रन्स भी नहीं हो सकते। बस वो यही करते हैं कि आपकी जो स्ट्रॉन्ग शॉट्स हैं और जो आप जिन शॉट्स पे वर्क करना चाहते हैं आप उन पे वर्क करें, उसको और आप अच्छा कर लें ताकि आपको इन शॉट्स पे इतना एतमाद हो कि आप इन शॉट से स्कोर रन्स कर सकें। तो यही है कि अपनी तरफ से वही बात है, कोशिश कर रहे हैं कि आगे अच्छा करने की कोशिश करें। और रही बात ये कि एग्रेसिव खेलने का, तो एग्रेसिव जैसी टीम को रिक्वायरमेंट होती है या जैसी टीम को ज़रूरत होती है तो उस हिसाब से खेलना पड़ता है। तो जैसे मेरी गेम है तो मैं यही कोशिश कर रहा हूँ कि पहले अभी आपने देखा होगा कि पिछली सीरीज़ में भी वेस्ट इंडीज़ या बांग्लादेश वाली सीरीज़ में अभी जाके मैं टाइम ले रहा हूँ।
जी।
तो यही चीज़ें अभी मुझे सीखने को मिल रही है। आप जितने मैचेस खेलते हैं आपको हर मैच के बाद कुछ ना कुछ आपके लिए लर्निंग होता है, और ये मेरे लिए हर मैच के बाद कुछ ना कुछ लर्निंग है कि मैंने नेक्स्ट मैचेस को किस तरह लेके चलना है।
बिल्कुल, और जब आप लर्निंग की बात कर रहे हैं, हैदर, शोएब मलिक इस वक्त आपके साथ आपकी टीम में है। I remember world T20 में भी आप दोनों वॉक करते हुए जा रहे थे, तो उस वक्त बात हो रही थी।
एक सेकेंड जी, अच्छा माइक मेरे ख्याल से I think शायद है। अच्छा मैं हैदर, मैं सिर्फ इसी सवाल पे ज़रा अभी सवेरा आपसे सवाल पूछती हैं, मुझे ये बताइएगा कि हैदर जब पैड करके ग्राउंड में जाता है, what's in his mind, उसके दिमाग में क्या चल रहा होता है? वो कौन सा प्लेयर आप अपने जहन में सोचते हुए जा रहे होते हैं कि मुझे तो जी लाला बनना है, शाहिद आफरीदी बनना है, या मैं तो जी स्टीवन वॉ बनना चाहता हूँ, या क्या अपने आप को क्या रोल आप जो है वो दे रहे होते हैं कि बस मुझे अग्रेसिव खेलना है और क्या करना है, जहन में क्या चल रहा हो रहा है जब आप आजकल बैटिंग करने जा रहे हैं?
नहीं, माइंड में यही होता है कि जो टीम को रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से खेलना है। अगर टीम को रिक्वायरमेंट है कि यहाँ पे पार्टनरशिप बिल्ड करनी है तो उस टाइम पार्टनरशिप करनी, क्योंकि मैं एक दो दफ़ा इस सिचुएशन में, जैसे कि अब आप कहें कि 12 की एवरेज है, 13 की एवरेज है, एक एग्जांपल ले लें, तो मैं जाऊं तो मैं कहूं कि नहीं मैंने 3-4 के रिक्वायर्ड से खेलना है, लेकिन ऐसे टीम को रिक्वायरमेंट नहीं है ना, जो टीम को रिक्वायरमेंट उस हिसाब से खेलना पड़ता है।
जी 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 राइट, सही।
ठीक है, और खेलना भी काम ये है कि वो टीम के लिए करे और उसको उस हिसाब से वो लेके चले उसको।
हैदर की अब तक की, अच्छा सवेरा अभी अभी I think अभी तक नहीं है हमारे साथ।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल रेडी है।
सवेरा रेडी है, सवेरा तैयार हैं जी, आ गई हैं सवेरा, मेरी आवाज़ सुनो, चलें।
मेरी आवाज बंद हो गई बिल्कुल, बट नहीं, मेरी आवाज सुनो एग्जैक्टली। बट हैदर, मैं जो आपसे बात पूछ रही थी, अभी भी नहीं भाई, नहीं मेरी आवाज, जालिम समाज।
<laughs> नहीं अभी भी नहीं आ रही, अभी भी नहीं आ रही, ठीक है। मैं बस आज मैं और हैदर हैं बस, ठीक है।
<laughs>
मैं आज सवेरा की आवाज़ बन जाता हूँ। हैदर, माशाल्लाह T20 Pakistan के लिए आप खेल चुके हैं, you have appeared in 21 T20 matches. अच्छा Haider, I am so sorry, we'll have to stop here, रुकना पड़ेगा because we have to take a break right now. आपसे मिलेंगे हम इस ब्रेक के बाद। Don't go anywhere and keep watching Game Set Match.
What a wonderful bowling. It's wonderful ability. That is no, it's not. Just. Wonderful bowling. It's wonderful ability. That is no, it's not.
And welcome back to Game Set Match in conversation with the young star Haider Ali. और हैदर जो है, जिस तरह इन्होंने शुरुआत की थी परफॉर्मेंस की और फिर इंग्लैंड में जिस तरह चार चांद लगाए थे, इतने सारे सीनियर्स और फिर हैदर ज़बरदस्त जो है वो प्रॉमिसिंग परफॉर्मर, और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और प्रॉमिसिंग परफॉर्मेंस उनकी यहाँ सामने आए। हैदर, दो दफ़ा मैंने कोशिश की थी ये सवाल पूछने की, फिर कोशिश करती हूँ, I hope इस दफ़ा कोई इशू ना हो। Shoaib Malik is right next to you, playing with you in the 11, आपके साथ खेल रहे हैं। शोएब मलिक की बात करें तो शोएब मलिक माने जाते हैं इस चीज़ के लिए कि यंगस्टर्स ग्रूम होते हैं शोएब मलिक के under. And I remember World T20 में you guys were walking together और मैंने आवाज़ दे के मलिक को कहा था कि जी इस लड़के का आप ख्याल रखें। सो अब तक शोएब मलिक के साथ रहते हुए हैदर अली को कितना सीखने को मिला?
जी, आ रही है। <clears throat> Hello.
Ji Haider, can you hear me? Shoaib Malik के साथ रहते हुए हैदर अली ने कितना सीखा है?
जी। <laughs> शोएब भाई के साथ तो काफ़ी अभी थोड़ा टाइम हो गया है खेल के, और उनसे यही होता है। और अक्सर जब शोएब भाई बैटिंग कर रहे होते हैं, जब मैं ऊपर बैटिंग करने जाता हूँ, कि मैं कहता हूँ तो शोएब भाई खेल रहे हैं तो वो साथ साथ मुझे समझाते हैं कि यार अभी यहाँ पे ये करना है, अभी यहाँ पे बाउंड्री की ज़रूरत है, अभी यहाँ पे पार्टनरशिप की ज़रूरत है। तो मैं बहुत रिलैक्स होता हूँ कि मुझे एक वो गेम प्लान मिल जाता है कि यार इन्होंने मुझे गेम प्लान दे दिया, अब इनके हिसाब से खेलना है। तो काफ़ी कुछ उधर से मेरे रन पे काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है कि यार फिर मुझे उनसे वो चीज़ सीखने को मिलती है कि यार नहीं, अक्सर अब हर टाइम तो शोएब भाई नहीं होंगे बैटिंग के साथ, लेकिन उस सिचुएशन में मुझे इस तरह आगे निकलना है, तो इसलिए मुझे काफ़ी उनसे ना सीखने को मिलता है।
बिल्कुल।
सो पेशावर ज़ल्मी इस वक्त जो है वो एक काफ़ी दिलचस्प पोजीशन पे, कल का मैच कराची किंग्स को आपने हरा दिया है, इस वक्त नंबर 5 की पोजीशन पे कंसोलिडेट किया है आपने अपने आप को। इस वक्त कैंप में क्या डिस्कशन चल रहा है? Because देखिए कराची किंग्स तो अब तकरीबन ऐसा लग रहा है कि बाहर ही हो गया है, एक टीम और बाहर जानी है, तो इस वक्त कैसा मोराल है? इस वक्त जो टीम मीटिंग्स हो रही हैं उसमें किस पोजीशन को टारगेट करना है कि बस प्ले ऑफ पहुंच जाएं, लेकिन नहीं हमें क्वालिफायर पोजीशन में पहुंचना है, तो इस वक्त माहौल कैसा चल रहा है कैंप का?
नहीं देखिए, कोई भी टीम है वो कभी भी नहीं सोचते कि वो बाहर हो गई है। कोई भी टीम है, अभी एग्जैक्टली कराची भी नहीं सोच रही होगी, लेकिन वो भी अपनी तरफ से फुल एफर्ट करेंगे। एक टीम और बाहर होना है वो तो चलें, वो आगे, अब आगे मैचेस होंगे वो तो उन पे डिपेंड करता है। लेकिन हमारा यही है कि इंशाल्लाह हम अभी हम हम मैच बाय मैच चल रहे हैं, हम आगे का नहीं सोच रहे। हम मैच भी हमने इस मैच को जीतना है और अच्छे उस मार्जिन से जीतना है, तो इंशाल्लाह हम चले जाएंगे। तो यही होता है, कोई टीम भी जब बहुत ही रन रेट ख़राब हो या उस तरह हो तो वो कहती है कि चलो हम क्वालिफाई कर जाए, लेकिन हमारे इंशाल्लाह भी 3 मैचेस हैं, उनको स्टेप बाय स्टेप अपने लेके चलना है और इंशाल्लाह आगे देख रहे हैं और आगे इंशाल्लाह सेमीफाइनल फाइनल में नजर आएंगे।
हैदर, आपने कहा कराची नहीं सोच रही होगी, मुझे लगता है बड़े नादान होंगे वो कि अगर वो ऐसा नहीं सोच रहे होंगे। मतलब जिस तरह जो हालात हैं इस वक्त कराची किंग्स के, मुझे नहीं लगता कि वो अब वो सिर्फ किसी की पार्टी स्पॉइल कर सकते हैं शायद वो भी, वरना आगे तो मुझे उनका सफ़र कहीं आगे जाते हुए नहीं दिखता।
डिप्लोमेटिक बात कर दी है हैदर ने ये।
मगर आपका अब अगला मैच होना है क्वेटा ग्लैडिएटर्स से, और जिस तरह क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने कराची लेग के आखिरी मैच से शुरुआत की थी, उसके बाद अगला मैच भी अच्छे से खेला था, तो ऐसा लग रहा था कि इस्लामाबाद को हराया था, एक बहुत फॉर्मिडेबल टीम को हराया था, सो ऐसा लग रहा था कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स अब फिर खतरनाक हो गई है, चैलेंज बन गई है सबके लिए। सो मगर कल जो मैच हुआ, कल जिस तरह लाहौर कलंदर्स ने पकड़ा क्वेटा ग्लैडिएटर्स को, आपको लगता है कि एक फॉर्मूला मिल गया है कि ऊपर से रॉय को आउट करना है, विंस को आउट करना है, and there you go, Quetta Gladiators आपके पास आसान हो जाएगी?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि अगर वो भी हैं नीचे से, इफ्ती भाई भी हैं, सैफी भाई भी हैं, उन्होंने पिछले मैच में भी रन्स किए हैं, तो ये बात नहीं है। ऐसे है कि एक टीम को मोमेंटम मिलना होता है, उनको मोमेंटम क्वेटा को वहाँ मिला है और अभी हमें कल के मैच के बाद मोमेंटम मिल गया है, तो इंशाल्लाह ये मोमेंटम कैरी ऑन करेंगे और इसी मोमेंटम को लेके चलेंगे। ये तो जो टीम जिस दिन अच्छा खेलेगी वो ऑब्वियसली जीतेगी। ये नहीं है कि हमने इसको आउट करना है, क्योंकि प्लेयर्स 11 खेल रहे होते हैं और 11 के 11 ही खतरनाक होते हैं। तो यही है कि हमने जो हमें मोमेंटम मिला है तो हमें उस मोमेंटम को लेके चलना है।
चलें, good luck with that. वैसे अगर हम पिछले साल या पिछले PSL में चले जाएं, एक डिसअपॉइंटमेंट ज़रूर हुई थी फाइनल से पहले आप और उमैद, बहरहाल वो एक इंसिडेंट हुआ था, सस्पेंशन वाला जो मामला हुआ था, तो अभी है स्पिरिट के इस बार तो मैं फाइनल खेलूंगा और जीतना ही है इस बार। सो चल रहा है जहन में कि वो हिसाब बराबर करना है मुझे पेशावर ज़ल्मी के लिए।
यही है कि अभी आगे जो मैचेस हैं उन पे पहले फोकस है, पहले वो मैचेस जीतेंगे तो इंशाल्लाह उसके बाद हम आगे जाएंगे, क्योंकि हम पहले ही फाइनल का सोचेंगे तो ये वाले मैचेस हमारे खराब जाएंगे। हमें वही वाली बात है, हमें स्टेप बाय स्टेप लेके चलना है।
वन एट अ टाइम सोचना है। बट हैदर, एक डिबेट हैदर अली को लेकर चलती है। आपने जब शुरुआत भी की, आपके करियर की शुरुआत हुई, मुसलसल एक बात ज़रूर हुई, लोगों ने आपको बहुत हाईली रैंक तो किया, बहुत हाईली रेट तो किया, बट साथ साथ ये भी कहा कि ये लॉन्गर फॉर्मेट का लड़का है, ये पाकिस्तान को टेस्ट में बड़ा साजगार होगा, ये ODI में बड़ा अच्छा होगा, T20 के लिए इतना हाईली रेट नहीं किया गया। आपको लगता है कि प्लेयर्स को इस फॉर्मेट के जंगलों में बांध देना चाहिए कि नहीं?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे अब अंडर 19 में मैं वनडे वगैरह खेलता रहा हूँ, तो वहाँ पे भी टेम्परामेंट लाज़मी बात है, ज़रूरत होता है। और टेस्ट में भी मैं 2019 में मैं फर्स्ट क्लास खेला था, तो उस पे भी रन हुए थे। तो यही था कि वहीं से वो लोग समझ रहे थे कि ये टेस्ट क्रिकेट ज़्यादा या उसमें टेम्परामेंट वाला प्लेयर है, तो ये वनडे और टेस्ट क्रिकेट में ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा।
हम्म
लेकिन वही वाली बात है, जैसे आप क्रिकेट अब जैसे जैसे क्रिकेट जा रही है, वो काफ़ी फास्ट क्रिकेट हो गई है, तो आपको हर फॉर्मेट के लिए अलहदा माइंडसेट ज़रूरत होता है और हर फॉर्मेट के लिए अलहदा आपने तैयारी करनी होती है। तो यही था कि T20 के लिए जब हमारा वर्ल्ड कप ख़त्म हुआ था, उसके बाद मुझे याद है PSL, उसके दौरान मैंने T20 की काफ़ी तैयारी की थी, काफ़ी हिटिंग की तैयारी की थी।
हम्म
तो इसीलिए बस एक मुझे उस टाइम भी मुझे, मैं इमर्जिंग प्लेयर था, मुझे गेम प्लान देते थे कि यार आपके हमें 30-40 रन तेज चाहिए, तो वो उस गेम प्लान से मैं जाता था, तो उस टाइम खेलता था, अल्लाह का शुक्र है वो परफॉर्म होता रहा।
हम्म
तो उसके बाद मुझे सीखने को बहुत मिला है कि जैसे शोएब भाई, पहली दफ़ा मैं शोएब भाई के साथ खेला था, तो वो कह रहे थे बस आपने अभी लंबा लेके चलना है, और यही मेरा सारा कैरियर का वहाँ से मुझे कुछ गेम की समझ आई है कि T20 और वनडे और टेस्ट में कितना डिफरेंस आ जाता है।
हम्म बट हैदर, आपका जो है, अगर मैं हैदर अली का फेवरेट फॉर्मेट पूछूं तो आपका फेवरेट फॉर्मेट है क्या?
जी श्योर।
फेवरेट फॉर्मेट देखें, अब जो आप जो भी फॉर्मेट खेलते हैं ना, तो आपको वो उसमें आप रन्स करते हैं तो वही आपका फेवरेट फॉर्मेट होता है।
नहीं, बट कंफर्टेबल किस में है आप?
तो मुझे तो नहीं, मैं तीनों में कंफर्टेबल हूँ।
हम्म
देखिए, मैं वहाँ से मैं वेस्ट इंडीज और दूसरे बांग्लादेश से मैं खेल के आया हूँ, तो आके मैंने यहाँ पे टेस्ट खेलना शुरू कर दिया है। तो देखिए T20 से टेस्ट में भी वो किया, लेकिन वो आपके माइंडसेट तक बात है कि आप उसको कितना जल्दी अडॉप्ट कर लेते हैं।
हम्म
मेरे लिए तीनों ही एक जैसे हैं।
वैसे अभी थोड़ी देर पहले हैदर अपने फर्स्ट क्लास करियर की बात कर रहे थे। He scores as an average of 54 जो इन्होंने सीज़न खेला था, और 3 सेंचुरियाँ हैदर ने बनाई थी और 4 निस्फ सेंचुरियाँ उसमें शामिल थी।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो काफ़ी अपने क्रेडेंशियल्स तो काफ़ी हद तक हैदर बता चुके हैं कि जी बिल्कुल एब्सोल्युटली।
एक डबल सेंचुरी भी है फर्स्ट क्लास। बिल्कुल जी,
सो उसमें ये कि अपना जैसे कहते हैं 206 रन की वो इनिंग थी।
बिल्कुल।
सो अपने क्रेडेंशियल्स तो बता चुके हैं कि यार longer format of the game के लिए जो है वो ये हो सकता है। तो हैदर अब आगे प्लान क्या है लाइक टेस्ट क्रिकेट खेलने के हवाले से? अभी देखें ऑस्ट्रेलिया का टीम जो है वो ऐलान, पाकिस्तान का ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट सीजन का आगाज़ हो गया है जिसमें हम 3 बहुत हाई प्रोफाइल सीरीज़ जो है वो होस्ट कर रहे होंगे। सो हैदर अली अपने आप को देख रहे हैं, are you targeting किसी एक आप सीरीज़ को टारगेट कर रहे हैं पाकिस्तान के वाइट्स में हम आपको देख सकें?
नहीं, फिर वही बात आ जाती है कि फिर मैं अब आगे का नहीं सोच रहा। देखिए, मैं अपना जो प्रेजेंट है वो मैं अच्छा करूंगा तो फ्यूचर ऑटोमेटिकली मेरा अच्छा हो जाएगा।
अच्छा ठीक है, ठीक है,
तो इसलिए मैं अभी जो फोकस है मेरा सारा PSL में है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट सीरीज आएगी फिर उसके बाद उसमें माइंड सेट से उस फोकस से हर चीज़ उसको लेके चलना है। तो मैं पहले ही आगे चीज़ों का नहीं सोच रहा, जो मेरे किस्मत में जो नसीब में लिखा होगा वो इंशाल्लाह मुझे मिलेगा।
अच्छा, आपने शोएब मलिक की बात की, बड़ा आपको सीखने को मिल रहा है शोएब मलिक से, एंड डेफिनेटली मतलब if I talk about Shoaib Malik, हम सबको पता है सियालकोट स्टेलियन में भी जब वो कैप्टन करते थे, काफ़ी यंग लड़के जो कि उनके अंडर सीखते रहे हैं, तो Shoaib Malik has that potential कि वो यंगस्टर्स को बहुत अच्छी तरह सिखा सकते हैं। But Hashim Amla is available in your camp as well, उनसे कितना सीखने को मिलता है? The kind of batter he has been all his life, कितना सीखा है हैदर अली ने हाशिम आमला से?
देखें, हाशिम भाई हमारे साथ जब मेरा पहला सीज़न था तब भी हाशिम भाई हमारे साथ थे, तो उस टाइम भी वो मुझे ऐसे ही ट्रीट करते थे कि जैसे वो अभी करते हैं, उस टाइम बल्कि ज़्यादा करते थे क्योंकि मैं न्यू आया था तो मुझे कुछ भी नहीं पता था। तो उस टाइम भी, लेकिन मैं उस टाइम थोड़ा-सा ज़रा नर्वस वगैरह था, तो पहला सीज़न था। तो अभी <clears throat> ऐसा है कि जब कोई मैच होता है या मैच के दौरान मैच चल रहा भी होता है या कोई ऐसी सिचुएशन होती है, तो हाशिम भाई को मैं साथ ही कभी बैठे होते हैं या लंच पे डिनर पे कभी भी या ग्राउंड के अंदर भी हों, तो मैं उनसे यही पूछता रहता हूँ कि हाशिम भाई अगर आप यहाँ पे इस जगह बैटिंग कर रहे होते तो आप क्या सोच रहे होते, या आप यहाँ पे होते तो आप क्या सोच रहे होते। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, लेकिन इनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है कि यार आपका वो माइंडसेट क्या बनता, आप इस तरह टीम को कैसे लेके चलते हैं। और बैटिंग की वही बात है कि वो अभी टेक्निक या उस चीज़ पे वो नहीं बिलीव करते, वो बस कहते हैं कि आपके माइंड की सारी गेम है, आप इसको कैसे लेके चलोगे, कैसे आप प्रैक्टिस सेशन अपना उसको सारा लेके चलोगे और आगे आप कैसे माइंडसेट से आप उससे ज़्यादा परफॉर्मेंस पे फोकस करोगे।
बिल्कुल। वैसे absolutely, I mean Hashim Amla, what a personality, calm and cool. मैं तो कभी उनको कोई बहुत सेलिब्रेट करते हुए भी नहीं देखा, और फिर खैर शोर शराबा करना तो बिल्कुल दूर की बात है।
डेफिनेटली बड़ा ही काम कंपोज।
और वो अपनी आम ज़िंदगी में भी जैसे कि आपको फील्ड में नज़र आते हैं।
हाँ,
आखिरी सवाल मैं अपनी जानिब से हैदर पूछूंगा, अब तक का जो 7 मैचेस आप लोग खेल चुके हैं, अब तक का बेस्ट मोमेंट क्या रहा जिसमें आपने कहा ये मज़ा आ गया यार? मैं PSL, HBL PSL की बात कर रहा हूँ, सीजन 7 की, के ये मज़ा आया यार मुझे, ऐसा फिर हो जाए, <laughs> क्या चीज़ हुई?
7 की
अपने मैच का या किसी भी मैच का?
अपने मैं नहीं, आप कुछ भी फील फ्री, अपना भी बताना चाहें कुछ और, या
अपने मैच का या किसी और का भी बताना चाहें कोई बात नहीं।
अपना यही तो एक तो पहला ही मैच जीत गए थे क्वेटा से, एक तो वो था, और दूसरा जो लास्ट मैच हुआ है क्वेटा और लाहौर का,
अच्छा
ओह,
जिसमें क्वेटा जीत गए, तो वो मुझे काफी अच्छा वो PSL का वो मैच लगा है, बहुत अच्छा मैच था।
चलें, ब्रिलियंट।
लास्ट मैच अभी क्वेटा और लाहौर का, जिसमें लाहौर जीत गया,
लाहौर का, लाहौर जीता,
नहीं, ये वाला तो पिछला था, वो जो कराची में था।
पिछला वाला जो कराची का आखिरी मैच था जहां रॉय ने आते ही जो है उधम मचाया था और अपनी आमद बताई थी, वो वाले मैच की आप बात कर रहे हैं।
कराची वाला, ओह जेसन रॉय, या
बट हैदर, जाते जाते वहाब रियाज के अंडर खेलना, वहाब रियाज की कैप्टनसी में खेलना, देखिए हर कैप्टन के लिए कहा जाता है जी सैफी भाई गुस्सा करते हैं ऑन फील्ड, मगर वैसे बड़ी मोहब्बत और प्यार से रहते हैं, फलाना कैप्टन ऐसे करता है और ऐसे रहता है। वहाब के लिए कभी कोई ऐसी बात नहीं होती, ना वहाब के लिए कभी ये बात हुई कि बड़ा गुस्सा करते हैं, ना वहाब के लिए कभी ये बात हुई बड़ा प्यार से रखते हैं। आप बताएं वहाब रियाज के अंडर खेलना कैसा होता है?
नहीं, मुझे तीसरा सीजन हो गया है वहाब भाई के अंडर मैं खेल रहा हूँ, तो वहाब भाई बहुत काम कैप्टन है। मुझे कभी मतलब कि मैंने कभी नहीं देखा कि कभी किसी से अगर कैच ड्रॉप हो गया है, मिस फील्ड हो गई है, कभी उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। लेकिन बस ये कहते हैं बस आप लोग फोकस करो, जान मारो, एफर्ट करो, बाकी देखें कोई प्लेयर भी या कोई भी ऐसे नहीं चाहता है इतने क्राउड में कि यार उससे कैच ड्रॉप हो जाए या उससे मिस फील्ड हो जाए या वो खुद आउट हो जाए जान के या वो गलत बॉलिंग करे। ये हो जाता है, ये पार्ट ऑफ गेम है। लेकिन उनको भी, क्योंकि वो बॉलर है, उनको पता है कि ये पार्ट ऑफ गेम है, तो वो बहुत काम रहते हैं इस चीज में, और वो बस कहते हैं आप अपनी एफर्ट करो, बाकी जो रिजल्ट होगा वो देखा जाएगा।
बिल्कुल, और यही की होनी चाहिए, अपनी एफर्ट करें और रिजल्ट इवेंचुअली अच्छा आने लगेगा। बट हैदर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का and all the best wishes from us, from the team of Game Set Match. हम सब की तरफ से आपको बहुत बेस्ट विशेस कि आप आगे जाके पाकिस्तान टीम में भी सॉलिडली परफॉर्म करें और जितनी एक्सपेक्टेशंस आपसे रखी गई हैं आप उसी तरह उन एक्सपेक्टेशंस पे पूरा उतरें। एंड पता नहीं, आप जब शुरुआत आपने की थी तो उस वक्त से एक ऐसी फीलिंग थी, पर्सनली मुझे एक ऐसी फीलिंग थी कि आप हमारे टेस्ट स्क्वाड का कोर बनेंगे आगे जाके, एंड I hope कि हमारी वो जो फीलिंग है वो सही हो।
इंशाल्लाह।
बिल्कुल, thank you Haider. ठीक है जी, Haider Ali was here, Peshawar Zalmi को इस वक्त रिप्रेजेंट कर रहे हैं और शदीद कोशिशों में कि अच्छी परफॉर्मेंस करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। दो के उनके बैटिंग ऑर्डर को बड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे किया जा रहा है, जो कि बड़ा इंपैक्टफुल होता है, but eventually there no excuses. आपने जब आपको मौका मिले परफॉर्म करना है और हमें अभी मौका बिल्कुल नहीं मिल रहा बात करने का, because हमने जाना है एक ब्रेक पर। सो ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो डिस्कशन करेंगे कंटिन्यू।
That is not just.
Boom, boom.
Game set match में एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद, मज़ेदार डिस्कशन हुई। ब्रेक पे जाने से पहले हैदर अली हमारे साथ मौजूद थे और काफ़ी मज़े मज़े की बातें हुई हैदर अली से।
Nice chap, I liked him. I mean maturity है इनमें भी बात करते हुए अंदाज़ा।
या he matured, very sorted, जिस तरह वो जवाब देते हैं उनके जवाबात में तहम्मुल आपको दिखता है।
या बिल्कुल ऐसी है।
एंड मैंने जिस तरह उनको भी कहा, मैं फिर से कहूँगी, मुझे ये कहीं ना कहीं अदील लगता है, I hope कि वो हमारी उम्मीदों पे पूरा उतरे कि पाकिस्तान टेस्ट स्क्वाड में कहीं ना कहीं वो कोर बन के बिल्कुल हाजिर हों।
हाँ बिल्कुल, कायद आज़म ट्रॉफी के नए फॉर्मेट में उन्होंने अभी तक खेला नहीं है, but hopefully we'll see Haider play pretty soon और पाकिस्तान की टीम में जल्द हमें नजर आएंगे। अब ऐसा करते हैं, ज़रा जल्दी से कल के जो मैचेस हुए पाकिस्तान सुपर लीग में, सुपर संडे, उस पर जो है वो हम नज़र डाल लेते हैं। तो कल जो पहला मैच हुआ उसका स्कोर समरी रही कुछ इस तरह, Peshawar Zalmi versus Karachi Kings.
I am sorry to interrupt you, PSL 7 का सबसे बोरिंग मैच था ये। Yes,
यार वैसे वाकई seriously you I don't know, मुझे लग रहा है अब बात लंबी नहीं है, प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं जल्दी से निपटाओ, इस पर भी तकरीर नहीं करनी है, <laughs> लेकिन कल कोई विन जीतने की कोई लगन ही नजर नहीं आ रही थी।
there was no urge.
बहरहाल जी Peshawar Zalmi ने 193 for 6 का टारगेट दिया। ज़ाज़ाई और हारिस ने अच्छी बैटिंग का मुजाहरा किया। शोएब मलिक आखिर में अच्छा परफॉर्म किया। Chris Jordan got 3 wickets. Qasim Akram is in the team now, under 19 World Cup से आ गए हैं वो वापस। एक खिलाड़ी को उन्होंने भी आउट किया, नबी ने भी एक विकेट हासिल की। जवाब में कराची किंग्स की batting, I have absolutely no idea what was going on. कल हमारा मैच भी चल रहा था इस दौरान, हमारा शो भी चल रहा था इस मैच के दौरान। No, they never looked like winning the game. Babar Azam 59, but I think the sort of inning he would like to forget pretty soon. Joe Clark ने थोड़ा बहुत contribute किया and Nabi failed once again. Salman Irshad got 2, Wahab Riaz 2 and Livingstone got 1 wicket. Peshawar Zalmi won that game comprehensively by 55 runs. तो ये था कल का पहला मैच। एक और लगातार छठी शिकस्त कराची किंग्स को। And as I said earlier, Karachi Kings is very close to the record losing streak now Lahore Qalandars की। क्वेटा ग्लैडिएटर्स बमुकाबला Lahore Qalandars, there you go. Quetta Gladiator ने पहले बैटिंग करते हुए 141 रन बनाए 7 विकेटों के नुकसान पर, और वो खिलाड़ी जिन्होंने क्वेटा ग्लैडिएटर को दोबारा टूर्नामेंट वापस लाए, जेसन रॉय, कल फेल हुए, काफ़ी जल्दी आउट हो गए थे। उस पर बाय the way descent पे उनको फाइन भी कर दिया गया, उनका मैच फी का कुछ हिस्सा। इफ्तिखार ने कल कंट्रीब्यूट किया, 52 रन उन्होंने बनाए। Umar Akmal looked good yet again, 25 run बनाए, लेकिन उसके अलावा कोई और खिलाड़ी कंट्रीब्यूट नहीं कर पाया। 141 was a below par total. David Wiese got 2 wicket, Shaheen Afridi 2 and Rashid Khan got 1। Lahore Qalandars से अगर हम बात करें, बासानी बगैर किसी मुश्किल के, thanks to those brilliant knocks by Fakhar Zaman as always and Kamran Ghulam, जिन्होंने बिल तरतीब 53 और 55 रन बनाए, 143 रन बनाए 17.4 ओवर्स में 8 विकेटों से कामयाबी। Lahore Qalandar another easy win for them.
और इस वक्त लाहौर कलंदर जो है ना, I think they have taken the place of Islamabad United, जो हम टूर्नामेंट के स्टार्ट में बात कर रहे थे कि मुल्तान के साथ कौन सी टीम तगड़ी लग रही है, अपने होम ग्राउंड में आके एकदम छा चुके हैं और
बिल्कुल होम एडवांटेज का भरपूर फायदा उठा रहे हैं। और जिस तरह कल फैन फॉलोइंग, सारे फैंस के इंटरव्यूज आ रहे थे, इतना खुश थे लाहौर के फैंस।
बेहतरीन फ़ायदा। अमेजिंग।
एंड then हम बात करते हैं कि कितने लोग, कितने स्पेक्टेटर्स, मतलब मुझे तो कभी कभार लगता है कि रात के मैच में जो है वो 50% से ज़्यादा स्पेक्टेटर्स एकदम से दिखना शुरू हो गए थे, डबल ट्रिपल होना शुरू हो गए थे।
नहीं, I don't think that was 50%, वो I think 90% touch हो गया।
और Lahore के सारे स्पेक्टेटर्स ने भरपूर एंजॉय किया, और क्यों ना एंजॉय करते जब ऐसी ऐसी परफॉर्मेंसेस देखने को मिलेगी, क्योंकि जिस तरह कल प्रोफेसर सुपरमैन बनते हुए दिखे, इधर से उधर उड़ते हुए दिखे, मोहम्मद हफीज़ ने जो कैच पकड़ा कल लाहौर कलंदर्स का मैच खेलते हुए, हसान खान की बैटिंग पे जो मोहम्मद हफीज़ ने कैच पकड़ा, मतलब पीएसएल के ऑफिशियल, पाकिस्तान पीसीबी के ऑफिशियल हैंडल से जो है वो उनको वो पूरी एक वो वीडियो बना दी गई सुपरमैन की, जिसपे वो केप लगा के और पूरे लाहौर का एक दौरा कर कर आए। और ये कैच जिस तरह का था, ये भाई मतलब बड़ा बड़ा मुश्किल होता है ऐसा आपको बैकवर्ड साइडवेज भागता हुआ और बिल्कुल ब्लाइंड कैच आप जो है उसको फोकस करें कि कहाँ आपने अपनी हैंड प्लेसमेंट करनी है और किस तरह कैरी करना उस कैच को।
Then you're running back, absolutely.
It was brilliant. और भाई इतना सोचो विचार भागते हुए ना वो प्रोफेसर साहब ही कर सकते थे अदील।
नहीं, वाकई और सीरियसली एंड एट his age, जो अक्सर बात की जाती है इस चीज़ के हवाले से कि जी एज ज़्यादा हो गई है, नहीं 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 जी, it's all about your fitness, it's all about your presence of mind, and Hafeez showing that he still a commodity that you can count on. Beautiful catch, जितनी दफ़ा भी आप इसका रिप्ले देखेंगे आपको देखने में मज़ा ही आएगा।
बिल्कुल, सो बेहतरीन कैच ये मोहम्मद हफीज़ की तरफ से। और जब हम बात करते हैं ना कि क्या अभी भी दम है प्रोफेसर में, तो ये दम खम आपको सामने ही दिख जाता है। और जिस तरह वो परफॉर्म कर रहे हैं, जिस तरह भाग रहे हैं, ये लाइक अ यंग लैड, वाकई ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, ज़बरदस्त फील्डिंग। एंड then उसके बाद फिर जो लाहौर कलंदर्स की बात कर रही हूँ अदील, कैसे खुश ना हो फैंस। शाहीन शाह अफरीदी शुरुआत करते हैं, बॉलिंग की शुरुआत होती है, सामने क्वेटा ग्लैडिएटर्स एक वो टीम जिससे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि यार इन्होंने अब अपनी किस्मत बदल दी है, बिल्कुल लाहौर आते ही ये तो, और वो कराची का आखिरी मैच जीतने के बाद the Tide has turned और वो अच्छी परफॉर्मेंस देंगे। मगर शाहीन शाह आफरीदी ने जो शुरुआत की, उसी शुरुआत में कमर तोड़ दी। जेसन रॉय के बाद विंस को जिस तरह आउट किया, कुछ थोड़ी सी ना हमें डेजावू फीलिंग हुई, वो डेजावू फीलिंग जो हमने वर्ल्ड T20 में देखा था जब केएल राहुल आउट हुए थे, सो वो बड़ी कंपैरिजन था उसका।
या जी बिल्कुल, और हम अभी आपको ये एक फुटेज भी दिखाते हैं जिसमें इन दोनों का साइड बाय साइड चला के आपको हम बताते हैं how similar that was. I mean Shaheen का पहला ओवर खेलना जो है वो अब आसान काम नहीं होता। ये तो पूरी, ये देखिए आप जी, बिल्कुल उसी तरह, and he went to play that song.
बिल्कुल।
और विंस को ये अंदाज़ा हुआ होगा कि what KL Rahul would have felt that way, very similar to that Rahul dismissal World Cup का, and wow amazing.
Shaheen Shah Afridi जैसे जैसे वक्त आगे गुजरता जा रहा है, बॉलिंग का तो कोई डाउट ही नहीं है, बट कैप्टनसी भी जितनी अच्छी होती जा रही है, Lahore Qalandars being strong over the period of time, और कहीं ना कहीं पता है अदील, थोड़ा सा मेरा दिल कहीं ना कहीं ये चाहता है कि लाहौर कलंदर्स इस बार PSL जीत जाए। I want Lahore Qalandars to be the champion this time.
चलें गुड, आपका बहुत बड़ा दिल है और मैं ये चाहूँगा, नहीं नहीं देखें, मैं चाहता हूँ सब जीतें।
<laughs> Adeel बिल्कुल खुश नहीं है वैसे इस कमेंट पे। <laughs>
देखें PSL हमारा अपना टूर्नामेंट है, वो कहते हैं ना भाई हर टीम हमारी टीम है, तो ज़ाहिर है लाहौर वाले जीतेंगे।
ऐसा नहीं हो सकता। हाँ,
लेकिन वाकई सीरियसली I mean, कल मेरे पता नहीं किसी ने 2018 की मेरी एक ट्वीट लगा के मुझे लोग पता नहीं कहाँ से ढूंढ के लाते हैं, और उन्होंने दिखाया कि जब लाहौर छठा मैच लगातार हार गया था तो मैंने ट्वीट किया था कि यार मुझे लग रहा है अगला मैच लाहौर जीतेगा, because no team can lose 7 straight matches, they lost 7 straight match. So बहरहाल अब कराची का देखते हैं यार, सीरियसली, और पब्लिक भूलने वाली नहीं है, and the social media never forgets.
you testing your own medicine now.
Karachi वालों के साथ काफ़ी ज़बरदस्त बैंटर हो रहा है, बट खैर anyway this was so beautiful. ये देखने में आप एक तो इस मैच की ये जो KL Rahul और रोहित शर्मा वाला डिसमिसल, और फिर उसके बाद ये जो कल इसने आउट किया, वो कहते हैं ना the sky is blue and Shaheen getting wicket in his first over. Alright,
बिल्कुल बिल्कुल, शाहीन शाह अफरीदी जिस तरह परफॉर्म कर रहे हैं, it is commendable. और जाहिर सी बात है, वो अब मैं उभरता हुआ सितारा भी नहीं कहूँगी, ये वो सितारा है जो उभर चुका है और जिस तरह परफॉर्म कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए या इस वक्त लाहौर कलंदर्स के लिए। But then moving on further, एक और इंसिडेंट कल हुआ जिसके बारे में बात करना ज़रूरी है, because आप जब बात करते हैं फील्डिंग की, कौन सा ऐसा मुल्क है जो कि बेहतरीन फील्डिंग करता है, गेस करने के कोई पॉइंट्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि सबको पता है कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जिस तरह की फील्डिंग होती है ना, ऑस्ट्रेलिया एक वो मुल्क है जहाँ की क्रिकेट टीम की बात करें तो ऐसा लगता है कि सारे ही सुपरमैन है उसमें। और स्टीव स्मिथ ने जिस तरह कमाल दिखाया छक्का रोकने के लिए श्रीलंका के खिलाफ, और जिस तरह परफॉर्मेंस दी और फिर जिस तरह गिरे वो ज़मीन पर, मतलब ऐसा लगा कि वो भूल गए थे कि इर्द गिर्द कोई गद्दा नहीं रखा हुआ और फील्ड ही है, इस पर नज़र डालते हैं। And I would say Adeel, ouch, इसको देख के ना एकदम से दिल दहल गया थोड़ी देर के लिए, that he has totally forgotten कि मैं उड़ूंगा तो मैं नीचे गिरूंगा भी, और तकरीबन कोई 3-4 फीट से शायद ये ऊपर से नीचे गिरे हैं।
oh my God, this is I'll be yeah, it's more than ouch. मुझे याद है इमाद वसीम के साथ भी दुबई में ऐसा हुआ था, लाहौर कलंदर्स के साथ एक मैच में, took him some time to get back on, this was very dangerous, but good to know that he is doing better, he is out of the T20 series now
और yes, to get back, he is out of the T20 series, मगर अभी भी डाउट्स है for his test series inclusion as well, because अभी और ज़्यादा इनको ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा।
against Pakistan. Yeah.
बट एक और चीज़ ये कि आप जब इतनी मेहनत करें अदील, और फिर आप पलट के देखें और देखें कि नहीं जी मैं बचा नहीं सका छक्का।
Oh, मैं बचा नहीं सका, बिल्कुल।
और बहुत सारे लोग परेशान हैं, बहुत सारी डिबेट चल रही है, क्यों भाई, ना तो वो उस हवा में था, ना जब जिस वक्त उसने बॉल टच की उस वक्त वो हवा में था, कैसे वो सिक्स हो गया। सो आईसीसी का चेंज रोल और उस चेंज रूल में आईसीसी ने जो है वो ये बता दिया है, क्योंकि बहुत रेगुलरिटी में ये वाले कैचेस होने लगे थे, बाउंड्री से बाहर कूदो, उछलो, फेंको, बाहर आओ, कैच कर लो और आउट हो जाता था।
रूल जी हाँ,
सो अब फिर आईसीसी ने थोड़ी सी चेंज किया और चेंज ये किया कि इस रूल में आप बॉल पकड़ने से पहले इधर फील्ड से बाहर है या फील्ड के अंदर है, so he was stepping on the skirtings और इस वजह से उसको सिक्स माना गया।
एब्सोल्युटली। और क्योंकि प्रोग्राम के इख्तिताम की जानिब हम बढ़ रहे हैं, थोड़ी देर पहले हम बेंटर की बात कर रहे थे कराची किंग्स के हवाले से।
यस,
So lots of activity going on on social media, specially on Twitter. Twitter is a fun place if you are watching. Yes, Facebook would be fun, but Twitter is, I will say, funnier. Memes के हवाले से कुछ मज़ेदार से आपको जो है ना वो हम ज़रा ट्वीट सिखाते हैं। हमारी टीम जो है वो ज़रा ढूंढ कर लाई है कराची किंग्स की इस शिकस्त के हवाले से। सोच रही हूँ बेचारे कहना है या नहीं, और आलिया रशीद
आलिया रशीद जी हमारी senior most female broadcaster, female sports presenter, वो कहती हैं सोच रही हूँ बेचारे कहना है या नहीं। वाकई हम सब सोच रहे हैं कि क्या कहना और क्या नहीं।
बेचारे। अच्छा जी, हारून कहते हैं you can love Babar Azam but still agree that he needs to show more intent in the power play over. ज़ाहिर है lots of thoughts about that. Babar क्यों नहीं परफॉर्म कर पा रहा है? उस्मान से भी कल हमारी तफसीली बात हुई थी और यही कहना है कि जी अच्छा, मज़हर अरशद की बात करते हैं।
बिल्कुल, a very famous statistician Mazhar Arshad, आप लोग सबको पता है, पीएसएल में भी अक्सर होते हैं, दुनिया भर घूमते हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं।
Savera, if you can read that. या ये छा गया लड़का ये।
Babar Azam has batted 200 balls in this PSL and hit just 1 six. He has been very defensive in the tournament, mainly because the other batters are not doing enough. जाहिर सी बात है, आपके इर्द गिर्द कोई कुछ नहीं कर रहा होगा तो आप तो उस शेल में चले जाएंगे। फिर साद सादिक कहते हैं, ये अपना एक वेबसाइट भी चलाते हैं, साजिद सादिक ने लिखा है Karachi Kings struggles in the first 6 overs।
एंड जी
Power play की बात करते हैं भाई, और पावर प्ले में कराची किंग्स तो ऐसे खेलता है जैसे पता नहीं क्या कर रहे हैं। 33 for 1 Adeel, 35 for 2, 43 for 2, 48 for none, 33 for 4 and 41 for none। So ये हालात हैं इस वक्त कराची किंग्स के। क्या करेगी कराची किंग्स और क्या नहीं। और इतनी बात जो बाबर आजम पे हो रही है उसकी एक और मेजर रीजन ये है कि in contrast Fakhar Zaman is performing brilliantly right now, और सब जो है वो कहते हैं ना when the options, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं तो आप बिल्कुल इधर उधर बात करना शुरू कर देते हैं, वरना ये वही बाबर आजम है जब न्यूजीलैंड टीम पाकिस्तान गई थी और बाबर आजम इंजर्ड हो गए थे तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था टीम पाकिस्तान लावारिस हो गई है। बट अब क्योंकि ऑप्शंस दिख रहे हैं तो बात भी हो रही है बाबर के ऊपर। और अब हम अगर गद्दाफी स्टेडियम की बात करें जहां इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स का मैच थोड़ी देर में खेला जाएगा, क्या हालात है, क्या जज्बात है, क्या एहसासात हैं और क्या आज लाहौर के लोग इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स को सपोर्ट करने आएंगे कि नहीं, जानते हैं। कादिर ख्वाजा इस वक्त मौजूद है, कादिर से जानते हैं। कादिर, क्या हालात है इस वक्त गद्दाफी स्टेडियम में?
बिल्कुल सवेरा, कज़ाफ़ी स्टेडियम में इस वक्त ये हालात हैं कि अभी जो है वो शायकीन क्रिकेट को दूर दूर से जो है वो ढूंढना पड़ रहा है और बड़ी मुश्किल से शायकीन क्रिकेट कज़ाफ़ी स्टेडियम आ रहे हैं। बड़ी कम तादाद देखने को मिल रही है। जिस तरह गुज़श्ता रोज़ जो मैच हुआ लाहौर का, तकरीबन जो है वो सारा जो 50% क्राउड था वो मुकम्मल था और बड़ी <laughs> गहमा गहमी दिखाई दे रही थी।
वो परेशान हो जाएगा।
लेकिन आज का जो ठंडा सा कुछ माहौल दिखाई दे रहा है कज़ाफ़ी स्टेडियम के बाहर भी, हम सुबह से वेट कर रहे हैं कि कोई जो है वो शायकीन क्रिकेट आए, उससे हम बात करें, लेकिन हमें जो है वो काफ़ी इस वक्त थकावट भी हो चुकी है उनको ढूंढ ढूंढ कर, लेकिन अभी जो है वो आने का सिलसिला शुरू हो चुका है।
लेकिन कादिर, आपको एक काम करना है, मीडिया बॉक्स में आपके कुछ दोस्त होंगे, उनका आपको बहुत ख्याल रखना है अगर आज क्राउड अच्छी नहीं आई, ठीक है?
शायकीन क्रिकेट जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उनसे हम
परेशान हो जाएंगे।
बहुत परेशान होंगे वो।
देखें, बिल्कुल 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 ख्याल रखना पड़ेगा। लेकिन इस वक्त जो हमारे पास चंद शायकीन क्रिकेट मौजूद है, जिस तरह कराची किंग्स 6 मैच हारा है और काफ़ी डिसअपॉइंट हुए हैं फैंस, तो आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं भाईजान?
कराची को सपोर्ट करना है, पाकिस्तान जिंदाबाद।
आप तो मुजाहिद आदमी हैं, आप 6 मैच हारे भी हैं और फिर भी कराची को सपोर्ट कर रहे हैं,
क्या बात है भाई।
हाँ जी, कराची को सपोर्ट करेंगे।
बड़ी बात है जी, कराची को सपोर्ट कर रहे हैं। ये कावा जो है वो यहाँ पर आते हैं शायकीन क्रिकेट को पिलाने के लिए, उनसे ही बात करें।
कादिर, इनसे पूछे ये क्यों कराची को सपोर्ट कर रहे हैं? क्या बाबर आजम की वजह से कराची को सपोर्ट कर रहे हैं? ये क्यों सपोर्ट कर रहे हैं कराची को?
अच्छा, 6 मैच हार चुकी है और कराची को सपोर्ट करने की वजह क्या है? बाबर आजम की वजह से कर रहे हैं?
नहीं, हाँ जी, कर रहे हैं।
नहीं, हाँ
बाबर की वजह से कर रहे हैं।
वो श्योर नहीं है,
अच्छा, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं?
मैं तो दोनों टीमों को कर रहा हूँ, इस्लामाबाद यूनाइटेड को भी, कराची को भी।
बड़ी बात है जी, आप 50-50 है। यहाँ पर ये कावा सवेरा बेचते हैं और यहाँ पर कावा पिलाते हैं लोगों को। आप ये बताएं किसको सपोर्ट कर रहे हो?
कराची को सपोर्ट करना है।
कराची को सपोर्ट कर रहे हो?
कराची जीतेगा, सबको कवा फ्री पिला देगा।
लो जी, ये यहाँ पर जो है वो हमारे साथ आया है, वो कह रहे हैं कि कराची अगर खुदा ना खास्ता जीत जाती है तो सारों को फ्री कावा पिलाएगा।
खुद जीत जाती है यार।
लाला, आप ये फ्री कावा जो है वो पिलाओगे तो फिर क्या कमाओगे?
अल्लाह देगा।
अल्लाह देगा जी, अल्लाह देगा।
क्या बात है जी।
ये जी हमारे पास जो छोटा पठान है, ये पूरी उम्मीद है कि आज कराची जीतेगा और इसको भी पता है कि जीतना नहीं है सवेरा, माजरत के साथ, लेकिन आप ये देखें कि इसने फ्री कावे की ऑफर दे दी है।
कादिर ये इसीलिए इतना कॉन्फिडेंटली कह रहे
आप बताएं किसके आपने
यार कादिर
हैं,
शर्ट पहनी है?
के अंदर का लाहौरी बोल रहा है ये, मैं बता रहा हूँ यार, ये
इतने कॉन्फिडेंटली इसीलिए ये कहा है कि जी कराची अगर जीत जाएगा तो मैं कावा सबको फ्री पे पिलाऊंगा।
यार नहीं जीतना
वो इसीलिए इतना कॉन्फिडेंट है अदील, because हाँ जी
नहीं exactly उसको भी पता है ये। लेकिन खैर, कराची किंग्स के मैचेस अब कब खत्म होंगे, कितने रह गए मैचेस पता नहीं यार, बस करें यार हम।
बिल्कुल, जितने हैं उतने खेलने हैं और खेलेंगे, बट फिर उम्मीद पे दुनिया कायम है। कहा यही जाता है कराची किंग्स के फैंस जो हैं वो अभी भी सपोर्ट करेंगे कराची किंग्स को।
ट्रू,
अभी भी आपने देखा बहुत सारे फैंस जो हैं बैकिंग अप और वो अभी भी कराची किंग्स का नाम ले रहे हैं। Let's see क्या होता है, क्या कोई हालात बदलते हैं कराची किंग्स के, किसकी पार्टी स्पॉइल करने में कामयाब होती है कराची किंग्स की नहीं होती है, वो देखना पड़ेगा। बट PSL 7 के जो 20 मैचेस हैं वो हो चुके हैं, बाकी आने वाले मैचेस इंटरेस्टिंग से इंटरेस्टिंग होते जाएंगे, पॉइंट्स टेबल इंटरेस्टिंग से इंटरेस्टिंग होता जाएगा और उम्मीद यही है कि जब इस लीग का एंड हो उस वक्त हमें मज़ा आए और एक नया चैंपियन हमारे सामने आए, और रेगुलरिटी में जो टीम्स चैंपियन बनती रही हैं वो नहीं, एक नया चैंपियन हमें देखने को मिले।
क्यों भाई, क्यों भाई?
इसलिए क्योंकि मज़ा यही आएगा कि हर साल एक अलग चैंपियन होना चाहिए और देखते हैं कि कैसे वो बनता है या नहीं बनता, या मुल्तान सुल्तान जो है वो डिफेंडिंग चैंपियन होता है कि नहीं।
अच्छा सही,
<laughs> बट जाते जाते जाहिर सी बात है मैं आज बिल्कुल अदील की प्रेडिक्शन नहीं लूंगी because मुझे पता है कि वो क्या कहने वाले हैं। सो इसी के साथ जो है गेम सेट मैच का वक्त खत्म हुआ है। आप लोग रखें अपना ख्याल, टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।
Shot that is. No, it's not. Just.